नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपका Mcx Sure Gain के इस वीडियो ट्यूटोरियल में। मैं हूं आपका दोस्त प्रवीण राणा और दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करेंगे स्टॉक मार्केट के बारे में। मार्केट में जिस तरीके की मूवमेंट दोस्तों चल रही है उससे साफ-साफ पता लग रहा है कि मार्केट में एक अच्छा खासा डाउनफॉल आने वाला है। इसके लिए हमने ये वीडियो बनाया ताकि हम आपको अलर्ट कर सकें, बता सकें कौन से कौन से सिंबल्स में क्या-क्या मूवमेंट होने वाली है और किस तरीके के संकेत हमें मार्केट से मिल रहे हैं। तो दोस्तों बिना समय गवाए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपसे यही कहूँगा कि अगर आप इस चैनल पर नए हैं, आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो, और अगर आपने सब्सक्राइब किया है तो बेल आइकन दबा दीजिए ताकि आपको अगले वीडियोस की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। तो चलिए दोस्तों अब इस वीडियो को शुरू करते हैं। और सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो ये सिंबल आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं ये है सिल्वर यानी कि चांदी का सिंबल। अब चांदी के सिंबल में दोस्तों जो मूवमेंट हमें दिखाई दे रही है उसके बारे में चर्चा करते हैं। आपने देखा होगा, मैं एक बार चार्ट को पीछे करके दिखाता हूं कि एक अच्छा खासा अपवर्ड मूवमेंट इसमें काफ़ी दिनों से आपको देखने को मिला है। जुलाई में जो इसकी वैल्यू थी वो बावन हज़ार के आसपास थी और उसके बाद ये अठहत्तर हज़ार के आसपास के लेवल्स को छूकर वापस आया है। अभी अड़सठ हज़ार नौ सौ कुछ लेवल्स जो हैं चल रहे हैं और मार्केट में अभी आने वाली मूवमेंट किस तरीके से है दोस्तों उसके बारे में बताता हूं। जैसे कि आपने देखा ही होगा अमेरिका में जब ये डोनाल्ड ट्रंप का ट्वीट आया है कोरोना वायरस की जो वैक्सीन को लेके, उसके बाद मार्केट काफ़ी ज़ोर से गिरी है। अभी थोड़ी सी स्टेबिलिटी यहाँ पर आ रही है। सीधा वहाँ पर जो लेवल था आप देख सकते हैं कि चार दिन के अंदर अंदर ये अठहत्तर हज़ार से लेकर सीधा साठ हज़ार के लेवल्स पे आ गया था और अभी जो लेवल है वो अड़सठ हज़ार के हैं। तो किस तरीके का इसमें मूवमेंट आया, कौन-कौन से पैटर्न चार्ट ने बनाए और अभी चार्ट में किस तरीके की मूवमेंट आ सकती है उसके बारे में दोस्तों बात करेंगे। सबसे पहले मैं दिखाता हूं आपको कि चार्ट में एक यहाँ पर हेड एंड शोल्डर का पैटर्न बना था जो कि मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, ये दोस्तों एक पैटर्न मार्केट ने यहाँ पे बनाया और जैसे ही इसको ब्रेक किया तो उसके बाद आपने देखा होगा कि किस तरीके से मूवमेंट यहाँ पर मार्केट ने दिया है और किस तरीके से एक डाउनफॉल यहाँ पर मार्केट में आपको देखने को मिल रहा है। अब यहाँ पर एक चीज़ और मैं आपको बताता हूँ दोस्तों कि अब मार्केट के जो लेवल्स आ रहे हैं, जो स्टेबिलिटी आएगी मार्केट में, यानी कि सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल जिनकी मैं बात कर रहा हूँ, वो लेवल जो हैं वो आपको यहाँ पर दिखने को मिलेंगे कि किस तरीके से हैं। मैं आपको वो भी दिखा देता हूँ। देखिए अभी जो मार्केट का जो लेवल है यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये, ये एक जो क्रूशियल लेवल था और इसके बाद एक ये क्रूशियल लेवल था मार्केट का, जिसने ब्रेक करने के बाद यहाँ पर अच्छा खासा डाउन और अच्छा खासा अपवर्ड मूवमेंट दिया है। तो ये जो लेवल्स हैं दोस्तों, ये आपको एक यहाँ पर एक रेजिस्टेंस लेवल मिलता है और इस लेवल के नीचे यहाँ पर आपको ये एक लेवल जो है यहाँ पर आपको एक सपोर्ट लेवल मिलता है। तो बेसिकली जिस तरीके से अब आगे आने वाली मूवमेंट है उसमें मैं आपको बताना चाहूँगा कि मार्केट के जो चांसेस हैं वो डाउन यानी कि नीचे जाने के चांसेस हैं और अच्छा खासा डाउनफॉल यहाँ पर आने को आ, आ, देखने को आपको मिल सकता है। तो इस तरीके से जो यहाँ पर मैं आपको एक बार और लाइन ड्रॉ करके बताता हूँ एग्जैक्टली जो लेवल्स हमारे हैं वो किस तरीके से रहने वाले हैं। ये देखिए दोस्तों, अब यहाँ पे आ, मैं आपको एक चीज़ और बताना चाहता हूँ कि मैंने ये ये जो ड्रॉ किया है इसके पीछे का रीज़न क्या है। पास्ट मूवमेंट से हम देखते हैं, technical analysis में एक टर्म होती है जिसमें लिखा होता है हिस्ट्री रिपीट्स इटसेल्फ, यानी कि पुराना जो हिस्ट्री है वो दोबारा से रिपीट होता है। technical analysis ये कहती है चार्ट में कि इस तरीके का जो मूवमेंट है वो अक्सर हमें देखने को मिल जाता है। तो अब यहाँ पर हम आपको दिखाएंगे कि किस तरीके की मूवमेंट इसने दी। जैसे कि आप देख पाएंगे यहाँ पर एक लेवल है जिसको ये ब्रेक नहीं कर पाया था लास्ट टाइम जब ऊपर आया और उसके बाद एक नीचे इस मार्केट चला गया। अगेन ये मार्केट इधर आया और सिर्फ इस लेवल को जब यहाँ पर ब्रेक किया तो उसके बाद इसने सीधा एक बूम दिया मार्केट को, एक मतलब एक बुलिश मूवमेंट दिया, अच्छा खासा ऊंचा मूवमेंट दिया। उसके बाद के जो लेवल्स थे जहाँ पर मार्केट सबसे ज़्यादा सस्टेन हुआ वो लेवल्स देखिए दोस्तों, यहाँ पर आप देखेंगे एक ये ये मूवमेंट है और एक यहाँ पर एक मूवमेंट है। मैं एक बार दोबारा आपको दिखाता हूँ। देखिए दोस्तों, ये एक मोमेंट है जहाँ पर मार्केट बहुत ज़्यादा स्टेबल था, उसके बाद ये है और उसके बाद ये है, यहाँ पर काफ़ी सारी कैंडल्स एक ही लेवल पे बन रही हैं। तो इस लेवल का जो मार्केट का मूव है अगर वो डाउन होता है, यानी कि अगर मार्केट इस लेवल को तोड़ के नीचे जाता है तो आपको अच्छा खासा डाउनफॉल इसमें देखने को मिलेगा। वापस से आपको साठ हज़ार और पचपन हज़ार के लेवल्स आराम से मिल सकते हैं। तो दोस्तों वेट कीजिए इसका, जब ये इस लेवल को ब्रेक करेगा। और ये लेवल क्या है दोस्तों, ये लेवल है छियासठ हज़ार पाँच सौ पचास का लेवल। छियासठ हज़ार पाँच सौ पचास के लेवल के नीचे जब मार्केट सस्टेन करेगा एक आध घंटे, अगर आप इसको देखेंगे ये रुक रुक रहा है तो आप अच्छा खासा इसमें सेलिंग प्रेशर देख सकते हैं। तो दोस्तों बाय करने से पहले बहुत सोच समझ के बाय कीजिएगा। बाय करने के जो लेवल हैं दोस्तों वो है उनसठ हज़ार दो सौ के ऊपर। अगर उनसठ हज़ार दो सौ के ऊपर जाता है तो पाँच सौ सात सौ हज़ार पॉइंट की मूवमेंट कर सकता है, ठीक है। लेकिन अगर आप ऐसी मूवमेंट में ट्रेड कर रहे हैं तो देखो अभी मैं आप आज की डेट में बता देता हूँ कि मार्केट एक एक दिन में काफ़ी काफ़ी मूव कर रही है, यानी कि काफ़ी काफ़ी मूवमेंट दे रही है। तो बाय की जो ट्रेड लेंगे उसके साथ एक स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस आप रख सकते हैं जो कि रहेगा सिक्सटी नाइन हंड्रेड ये सिक्सटी नाइन थाउजेंड के नीचे, यानी कि सिक्सटी नाइन थाउजेंड के नीचे अगर वन आवर की कैंडल्स रहती है, वन आवर तक मार्केट सस्टेन करती है, तो आपको हर हालत में इस ट्रेड से निकल जाना होगा। सलाह मेरी यही रहेगी कि आप इसको सेलिंग के लिए ही वेट करें। अगर छियासठ हज़ार पाँच सौ का लेवल आता है तो आप सेल करें। अब चलते हैं दोस्तों अगले सिंबल पे। अगले सिंबल में हमारे पास है निफ्टी। निफ्टी का मूवमेंट जो है वो किस तरीके से रहा है दोस्तों उसको देख लेते हैं। निफ्टी एक जिगजैग की मूवमेंट यहाँ पर दे रही है, जहाँ पर आप देख सकते हैं कि कुछ इस तरीके का चार्ट में आपको मूव दिखाई दे रहा है। अब इस मूव को अगर मैं आपको थोड़ा सा ब्रीफ करूं और थोड़ा सा बताऊं कि अब किस तरीके के मूव यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। देखिए अभी तक जो मार्केट ने मूव दिया है वो यही है। आप देखिए हर बार हायर हाई ब्रेक हो रहा है, हर बार हायर हाई ब्रेक हो रहा है, यानी कि मार्केट ऊपर जाने की आ, कोशिश कर रही है। लेकिन अब यहाँ पर आप देखेंगे कि अभी का जो लेवल है, मैं इसको थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूँ आपको।
ठीक है, अभी का जो लेवल है वहाँ पर आप देखेंगे कि जो एक लेवल मार्केट जो है वो बार बार टच कर रही है और और उसको ब्रेक नहीं कर पा रही है, वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। ठीक है, ये यहाँ पर देखिए इस दिन भी टच नहीं कर पाया, इस दिन भी टच नहीं कर पाया, इस दिन भी, इस दिन भी। तो ये एक जो लेवल है, जो ये ये जो एक लाइन है, इस लाइन को यहाँ पर मार्केट ब्रेक नहीं कर पा रहा है काफ़ी दिनों से। आप देख सकते हैं 28 जुलाई से लेके अभी 13 अगस्त तक का चार्ट है, काफ़ी दिनों का चार्ट है। मार्केट ने डाउनफॉल दिया, यहाँ पर फिर थोड़ा सा ऊपर आया, लेकिन ये ये जो लेवल है इसको ब्रेक नहीं कर पा रहा। अगर इस लेवल को ब्रेक करेगा तभी मार्केट ऊपर जाएगा, अदरवाइज चांसेस अभी फिर इसमें भी नीचे ही जाने के हैं। तो लेवल्स किस तरीके से रहेंगे दोस्तों उसके बारे में बात करते हैं। यहाँ पर मैं आपको एक बार लाइन ड्रॉ करके बताता हूँ। ठीक है दोस्तों, ये कुछ यहाँ पर लेवल्स मार्केट के बन रहे हैं, इन लेवल्स को ध्यान में रखना होगा हमें। और नीचे के जो लेवल्स हैं, पिछले दो तीन दिन का अगर सपोर्ट लेवल देखें, पिछले दो तीन दिन की जो मूवमेंट है उसके हिसाब से देखें तो दोस्तों ये आपको यहाँ पर लेवल दिखाई देगा, जिसमें आप देख सकते हो कि यहाँ पे इसने तोड़ने की कोशिश करी लेकिन नहीं तोड़ पाया। उसके बाद अगले दिन गैप अप ओपनिंग होती है और वो इसको ब्रेक कर देता है। ब्रेक करने के बाद वापस इस लेवल के नीचे आता है लेकिन तोड़ के नीचे कैंडल नहीं बना पाता है। उसके बाद अगले दिन फिर ये अगले लेवल पे पहुंच जाता है और लेकिन यहाँ पे भी आप देखेंगे सारी कैंडल जो है वो ये इसी लाइन की रेंज में घूम रही है, लेकिन ये इसको भी ब्रेक नहीं कर पाए, तो इस लेवल को भी यहाँ पर ब्रेक नहीं कर पाए। उसके बाद आप देखेंगे कि इस लेवल के नीचे एक कैंडल बनी, अगले दिन का जो गैप डाउन ओपनिंग था और वो फिर वापस मार्केट ऊपर आ गया और फिर ये यानी कि इसी रेंज के अंदर, एक रेंज बाउंड स्टेट के अंदर मार्केट काफ़ी दिनों से घूम रहा है। तो इसमें भी आपको क्या करना होगा, निफ्टी के अंदर आपको जो बाइंग या सेलिंग की जो लेवल्स हैं वो यहाँ पर आपको मैं दिखा देता हूँ एक बार किस तरीके से लेवल्स हैं और किन लेवल्स के आसपास आपको ट्रेड करना चाहिए। यहाँ पर आप देखिए 344 के आसपास का लेवल है अबव में और बिलो में है आपका 270 के आसपास का लेवल। तो अगर मार्केट 270 के लेवल के नीचे सस्टेन करती है एक घंटे तो आप इसमें जो है सेल की पोजीशन बना सकते हैं और मार्केट अगर 400 के लेवल के ऊपर चलती है तो आप इसमें बाइंग की कंडीशन बना सकते हैं। स्टॉप लॉस जो रहेगा दोनों ही स्टेट में आपका 300 के आसपास का रहेगा। अगर 300 के आसपास आपको रेट दिखता है तो आपको निकलना पड़ेगा अपनी ट्रेड से। और अगर का बात करें टारगेट्स की तो अगर दोस्तों 400 के ऊपर बाय करते हैं तो हमारा 650 के आसपास का और 800 के आसपास का लेवल हमें आराम से मिल सकता है 11800 तक का। और अगर डाउन साइड की बात करें तो दोस्तों 11000 के लेवल आना मुझे लग रहा है कि पॉसिबल है आने वाले कुछ दिनों के अंदर। देखते हैं मार्केट किस तरीके से मूव करती है। लेकिन दोस्तों स्टॉप लॉस को स्ट्रिक्टली फॉलो करें, क्योंकि बिना स्टॉप लॉस के अगर आप ट्रेड करेंगे तो काफ़ी सारी दिक्कतें हो सकती हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, निफ्टी की बात हमने कर ली, अब हम बात करते हैं बैंक निफ्टी की। तो बैंक निफ्टी का जो मूवमेंट है उसके बारे में बात करते हैं, वो भी आप देखेंगे काफ़ी अच्छा खासा जिगजैग का मूवमेंट यहाँ पर दिख रहा है। और बैंक निफ्टी की आप अगर बैंक निफ्टी के चार्ट को देखें तो यहाँ पर जो है ये देखिए आप, हर बार जो है जो हाई बन रहे हैं वो डाउन साइड के लिए बन रहे हैं। इस बार भी आप देखेंगे कि जो हाई है वो इस हाई को, पिछले हाई को ब्रेक नहीं कर रहा है। तो यहाँ पर भी एक सीधे सीधे संकेत हमें मिल रहे हैं कि मार्केट डाउन साइड ही जा सकती है।
अब यहाँ पे जो लेवल्स हैं हमारे, वो कौन से लेवल्स हैं, किस लेवल्स के ऊपर बाय या सेलिंग करनी चाहिए, उसके बारे में बात करते हैं। चलिए देखिए, इसमें मैं इसको थोड़ा सा जूम करता हूँ ताकि हम अगली चार्ट के मूव पे जा सकें। ठीक है, यहाँ पर आप देखेंगे कि पिछले कुछ दिनों में कौन-कौन से लेवल्स हैं जो ब्रेक नहीं कर पा रही है मार्केट। यहाँ पे देखिए, अब मैं दिखाता हूँ आपको। देखिए दोस्तों, ये जो लेवल है, जिस लेवल को मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये लेवल यहाँ पे इस दिन आया था, यानी कि ये तारीख है आपकी उनतीस जुलाई को। उनतीस जुलाई को, सॉरी अट्ठाईस जुलाई का डेट है। अट्ठाईस जुलाई को इस तरीके का यहाँ पर मूव हुआ, इस तरीके का जो रेंज है मार्केट ने बनाया, लेकिन ये जो रेजिस्टेंस की लाइन थी ये ब्रेक नहीं हो पाई और सपोर्ट की लाइन के पास टच हो गया। उसके बाद अगले दिन मार्केट इसको ब्रेक करता है लाइन को और सीधा नीचे गिर जाता है, नीचे गिर जाता है। उसके बाद मार्केट वापस आता है, इस लाइन को टच करने की कोशिश करता है लेकिन नहीं कर पाता है। उसके बाद फिर अगेन एक उछाल मिलता है लेकिन लाइन को टच नहीं कर पाता है। उसके बाद फिर अगले दिन एक उछाल मिलता है, लाइन को टच नहीं कर पाता है। उसके बाद गैप अप ओपनिंग होती है, इस लाइन के अबव एक गैप अप ओपनिंग होती है और यहाँ पर जाके ये फिर इस लेवल को जाता है और लेकिन टच करता है, लेकिन इसको भी ब्रेक नहीं कर पाता। तो यहाँ पर भी जो कंडीशंस हैं दोस्तों वो सेलिंग की हैं, सेलिंग का प्रेशर यहाँ पर भी दिखाई दे रहा है। बीस हज़ार सात सौ के आसपास के लेवल मुझे यहाँ पर इसमें दिखाई दे रहे हैं आने वाले कुछ दिनों में। अगर ऊपर मार्केट जाता है तो ज़्यादा से ज़्यादा बाईस हज़ार सात सौ के आसपास तक जाएगा, उससे ज़्यादा मुझे नहीं लग रहा कि मार्केट ऊपर जा सकता है। तो दोस्तों अपने हिसाब से आप इसमें भी ट्रेडिंग कर सकते हैं, लेकिन एक चीज़ का खास ध्यान रखें, जैसा मुझे लग रहा है मैं आपको बता रहा हूं कि मार्केट में आने वाले टाइम में अच्छा खासा डाउनफॉल आपको देखने को मिल सकता है। तो बुलिश ट्रेंड से यानी कि बाय करने के ट्रेंड से थोड़ा सा दूर आप रहें। तो दोस्तों ये था आज के सेशन में मैंने आपको बताया कि कौन-कौन से स्टॉक्स में जो है किस तरीके की ट्रेड बनानी चाहिए आपको। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दीजिएगा वीडियो को, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को जो ट्रेडिंग करते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care and happy trading दोस्तों।